आज हम आपको बताएंगे सर्सो की साख बनाने का बहुती आसान तरीका ओभी सर्सो वाली बनाना बहुती आसान है और खाने में बहुती टेस्टी लगता है जो आप लोग देख सकते हैं रोटी के और चावल के साथ भर पेट घा सकते हैं तो ऐसा ही बनाने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर दिखिएगा अगर मेरी वीडियो आप लोग को अच्छ लगे तो प्लीस वीडियो को लाइक और हमारे चेनल को सस्क्राइब चरूर कर दिजिएगा तो देर किस पात की दोस्तों चलिए सही बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले यहां पर मैंने ले लिया है सरसू जो आप लोग देख सकते हैं ठीक है आप लोग के सामने है तो सरसू के साथ कैसे बनाना है और कौन सी सरसू लेना है आपको यह देखे यह डंटल वाला सरसु है जो टाइट हो क्या है तो अगर टाइट डंटल है तो उसको अगर आप साग बनाते हैं तो खाने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा और खाने में भी अच्छा नहीं लगेगा तो उसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों यह देखिए इसका प पे भी हम इसी तरह से तोड़ लेंगे जहां से नरम है वहीं से दीचिएगा तब जाके साप चोए पहुती टेश्टी और एकदम नरम बनेगा ये देखें आप चाहें तो इसका जो फूल होता है वो भी ले सकते हैं जो मैंने बहुत सारा लिया है इस सरसो में अब इन सब को ह आले हम क्या करेंगे इसको अच्छे से कट कर लेंगे उसके बाद इसको धोना है तो अच्छे लिए कट करने के बाद इसको धो लेते हैं आप देखें हम आपको मसाला दिखा देते हैं तो ये मसाला है दो गांटले सुन छिल लिया है मिर्शी अपने दिखा कई साप से ले और एक सेडीर चम्मच मेंने आप या पिली-वडी सरसु लिया है अगर आपके पास काला वाला सरसु है तो आप वो भी ले सकते हैं लेकिन हम लोग पिला वाला सरसु ही खाते हैं आप देखिए आप मैंने दो प्याज ले लिया है इन सब को हमें पीषना है तो आप चाहें मिक्सीजार में भी पीष सकते हैं लेकिन हम इसको सिलबटे पे पीषेंगे आप देखें हाँ पे जो सरसो का साग था जिसको मैंने कट करके रखा वा था अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद ये देखें मैंने कड़ाई में रख दिया इसमें बिल्कुल पानी नहीं डालना है दोस्तो जब हम साग को धोते हैं तो थोड़ा बहुत पानी उसमें च बहुत ही अच्छे से उबल गया है इसको अच्छे से मिला दीजिएगा यहां पे भी अभी गैस को मैंने हाई फ्ले में ही रखा है चलिए अब हम क्या करेंगे गैस को बंद करेंगे फिर हम इसको निकाल देंगे इस तरीके से हमें इसको छान के निकाल लेना है उसके बाद को फेक दे उसके बाद दिखिए कडाई को मैंने अच्छे से साफ कर लिया है ुसके बाद इसमें शरसो का तेल डाला है आप चाहे तो कोई भी तेल ले सकते हैं तेल अच्छे शुरू होके है उसके बाद हम इसमें क्या करेंगे मसाले को डॉल देंगे इस मसाली को मैंने सिलपट्टे पे पीशा है दोस्तों मसाला डालते समय तुरंत इसको कवर करना है बस 15 से 16 सिखेंड के लिए उसके बाद इसका ढखकन हटा है तो जैसे ढखकन हटा है इसको यह है के नमक डालेंगे स्वात के अनुसार उसके बाद हम इसमें डालेंगे हल्भी पाउडर एक छूथई चब मज? अब देख़ेंगे इसमें डालना है टमार्टर तो एक टमार्टर मैंने लिआ है थोड़ा समय ने इसमें से कठ यदि का कर खा हleri लिया है तो टमार्टरкі मैंने इसमें डाल दिया है बहुत ही अच्छा इससे टेश्ट आएगा अब देखिये मसालों को मैंने चलाते हुए अच्छे से भून लिया है दोस्तों मसालों में से तेल छोड़ना जब सुरू हो जाए तब इसमें सरसो डाल दीजेगा मतलब ये सरसो का साग जो है उसको डा दिया है और बीच बीच में इसको चलाते रहना है और इस तरीके से इसको दबाते हुए अच्छे से इसको पका लेना है गायस के हाँ पे मैंने हल्की सी मीडियम कर दिया है अब देखिए इसको आराम से अच्छे से चलाते हुए पका लेना है हल्की सी मीडियम करना है या चावली के साथ इसको भर पेट कह सकते हैं बहुत ही टेस्टी लगेगा तो यह कि मानिए इस तरीके से एक बार जरूर बनाएए अपने घर वालों को खिलाएए और हाँ दोस्तों यह सर्सु वाली सर्सु की साथ बनाने का तरीका आप लोको कैसा लगा प्लेसा में कमेंट किस जरूर बताएगा तो चली दोस्तों फिर मुलेंगे अगली वीडियो में वीडियो दिखने के लिए सुप करिया थेंक्यू करिया थेंक्त ।